हनीप्रीत को पकड़ने के लिए पंचकुला पुलिस की आठ SIT ने पांच राज्यों में एक हजार किलोमीटर से ज्यादा की दूरी तय की। पंचकुला, चंडीगढ़। 25 अगस्त को डेरा सच्चा सौदा प्रमुख गुरमीत राम रहीम, जिनको बलात्कार के मामले का दोषी करार दिए जाने के बाद पंचकूला में हुई हिंसा को लेकर पंचकूला पुलिस अब हनीप्रीत से पूछताछ कर रही है। बता दें कि आज आईजी ममता सिंह और आईजी एस चावला सवालों की एक लिस्ट लेकर चंडी मंदिर थाने में अंदर पहुंचे थे। उनके साथ एक कैमरामैन सारी बातें रिकॉर्ड कर रहा था। हनीप्रीत से करीब साढ़े चार घंटे पूछताछ की गई, जिसमें उससे कई सवाल किए गए। पंचकुला से 10 किलोमीटर के दायरे में ही पकड़ी गई है हनीप्रीत। हनीप्रीत को पकड़ने के लिए पंचकुला पुलिस की आठ SIT ने पांच राज्यों में एक हजार किलोमीटर से ज्यादा की दूरी तय की। हर ईद में पुलिस के हाथ नाकामी ही लगी और हनीप्रीत यहां पंचकुला से महज 10 किलोमीटर के दायरे में ही पकड़ी गई। चंडी मंदिर थाने में देर रात तक हनीप्रीत से पूछताछ जारी थी। बुधवार सुबह उसे पंचकुला कोर्ट में पेश किया जाएगा। पंचकुला में 25 अगस्त को हुए दंगों के बाद पुलिस ने दंगाइयों को गिरफ्तार करना शुरू किया, तभी सामने आ गया था कि हनीप्रीत इस पूरी साजिश में शामिल है। रात डेढ़ बजे पहुंची हॉस्पिटल। दिन में पूछताछ के बाद रात डेढ़ बजे हनीप्रीत ने सीने में दर्द की बात कही। इसके बाद पुलिस उसे रात को ही पंचकुला सिविल हॉस्पिटल ले गई। हनीप्रीत ने डॉक्टरों को बताया कि वह माइग्रेन की दवाई लेती है, लेकिन चेकअप में ईसीजी नॉर्मल आया। टीम मोहाली भेजी गई है। सुरेंद्र, चमकौर, दान सिंह, गोविंद आदि को पुलिस ने गिरफ्तार किया और इन लोगों ने हनीप्रीत का नाम लिया। दंगा भड़काने के आरोपी आदित्य इंसा और पवन को पुलिस अभी तक पकड़ नहीं पाई है। इनकी तलाश में पुलिस की एक टीम मोहाली भेजी गई है। पंचकुला पुलिस के पास दो गाड़ियों के नंबर भी आए हैं, जिनका इस्तेमाल आरोपियों ने किया। आरोपियों को छिपाने के मामले में भी कुछ लोगों की गिरफ्तारी हो सकती है। देर रात तक होती रही हनीप्रीत से पूछताछ। हनीप्रीत से पूछताछ करने के बाद देर रात सारे बयानों को टैली किया गया। पुलिस कमिश्नर एस चावला ने दो महिला sub inspector SIT incharge Mukesh Malhotra, Chandi Mandir थाना प्रभारी की यहां मौके पर रहने की ड्यूटी लगाई है। अभी तक पकड़े गए आरोपी दिलावर, सुरेंद्र धीमन, चमकौर, गोविंद, दान सिंह, खरती लाल पुलिस की पकड़ से बाहर आदित्य इंसा और पवन।
हमारी वीडियो पसंद आए तो लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल बटन को प्रेस करें। आपका हमारी ये वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।